एक नए तरीके का एक्सटॉर्शन शुरू हो गया है, लोगों को लूटने का तरीका शुरू हो गया है। जी हाँ, ये है पॉर्न से संबंधित। कुछ ऐसे वीडियोस, अश्लील वीडियोस, फोटोग्राफ आपकी ले ली जाती है, निकाल ली जाती है, जिसे आपको डराया जाता है और आपकी जेब खाली की जाती है। ये जो नायाब तरीका है, नया तरीका है, ये लुटेरों ने बनाया है, साइबर हैकर्स ने बनाया है, साइबर क्रिमिनल्स ने बनाया है। इससे जो बचाव के तरीके हैं वो भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, आपको इसकी जानकारी ज़रूर होनी चाहिए। क्या है आखिर पॉर्न से रिलेटेड जो आपके वीडियोस या फोटोग्राफ्स निकाल करके ब्लैकमेलिंग का सिलसिला, इसके बारे में हम लोग इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करेंगे। कैसे करें उपाय अगर आप फंस गए हैं तो भी मैं आपको बताऊंगा कि क्या आप कर सकते हैं। आपको चिंता घबराने की बात नहीं है, मैं आपको बताऊंगा कि आखिर आपको क्या करना है। शुरुआत करते हैं। इससे पहले हमेशा की तरह मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, नए हैं तो आपको सब्सक्राइब करना है। Onlinelegaladvice आपका अपना चैनल है जिससे आपको इसी प्रकार के कानूनी लेटेस्ट इंफॉर्मेटिव वीडियोस और इंफॉर्मेशन मिलती रहे, आप तक पहुंचती रहे। चलिए शुरू करते हैं। और इस वीडियो की जब हम बात करते हैं, यानी पॉर्न से रिलेटेड जो भी स्कैम होते हैं, जिसे हम सेक्सटॉर्शन भी कहते हैं, इस प्रकार के काम में या गतिविधि में आप घर में समझ लीजिए कि आप अकेले बैठे हुए हैं, आपके पास एक एसएमएस आता है या व्हाट्सएप पे एक मैसेज आता है या फेसबुक में कोई पॉपअप विंडो आती है जहां पर कोई लड़की बैठी हुई है और उसे देख करके आपकी जो सेंशुअल एक्टिविटीज़ हैं वो बढ़ जाती हैं। आपको ऐसा लगता है कि मुझे इससे बात करनी चाहिए और नीचे लिखा भी हुआ है कि आप मुझे बात कर सकते हैं इस नंबर पर या इस लिंक पे क्लिक करें। जैसे ही आप लिंक पर क्लिक करेंगे आप कहीं और पहुंच जाते हैं जहां आपको नहीं पहुंचना चाहिए था। अब होता है खेल शुरू। आपका तो मन था, इसी वजह से आपने उस लिंक पे क्लिक किया। अब आप जैसे ही लिंक पर क्लिक करते हैं आपकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग शुरू हो जाती है। आपसे थोड़े समय के बाद कपड़े अलग करने के लिए कहा जाता है, न्यूड फोटोग्राफ और वीडियोस आपकी ले ली जाती है और फिर आपको ब्लैकमेल किया जाता है। ब्लैकमेल इस टॉपिक पर कि अगर आपने उनकी इलीगल डिमांड, जो कि ज़्यादातर पैसों से संबंधित होती है, अगर आपने उनकी पैसों से संबंधित डिमांड पूरी नहीं की तो यूट्यूब पर, फेसबुक में, व्हाट्सएप पे, आपके फैमिली ग्रुप्स पे ये जो आपकी फोटो है वो वायरल कर दी जाएंगी, उन्हें भेज दिया जाएगा, आपकी जो सोशल इमेज है वो टर्निश कर दी जाएगी, उसे खराब कर दिया जाएगा। इस प्रकार का अगर आपके साथ में भी हुआ है तो क्या करना है, इसके बारे में आप ध्यान से सुनें। ये जो साइबर हैकर्स होते हैं, कई सारे लोगों ने मुझे कॉल किया और उन्होंने बताया उनके साथ क्या किया जाता है। शुरू में वो आपको एक छोटा सा स्क्रीन रिकॉर्डिंग सेंड करेंगे या एक पिक्चर सेंड करेंगे जो कि यूट्यूब से संबंधित होगा और वहां पर दिखेगा कि एक वीडियो अपलोड हो रहा है। एक्चुअली वो अपलोड हो रहा होता है बट प्राइवेट में अपलोड हो रहा होता है, क्योंकि यूट्यूब इस प्रकार के कंटेंट को सपोर्ट नहीं करता। अगर वो डाल भी देंगे तो यूट्यूब अपने आप से उनके चैनल को ब्लॉक कर देगा और जो उनके वीडियोस हैं उसे डिलीट कर देगा। तो सबसे पहली बात, यूट्यूब जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म इस प्रकार के कंटेंट को सपोर्ट नहीं करते हैं। आपको स्क्रीनशॉट आया, अब आप डर जाएंगे, आपको लगेगा अरे अब इससे तो मेरी जो सोशल इमेज है वो ख़राब हो जाएगी, लोगों को पता चल जाएगा, मेरी फोटोग्राफ वायरल हो जाएंगी। और इसमें जो आपके द्वारा की जा रही अश्लीलता थी उसी का झांसा दे करके, उसी का दबाव बना करके आपको ब्लैकमेल किया जाता है। शुरू में आपसे मोटी रकम की डिमांड की जाती है। कितनी? पाँच हज़ार, दस हज़ार, पाँच सौ रुपये, पचास हज़ार, जो भी उनके मन में आए। अगर आपने वो पैसे देने से मना कर दिया, थोड़ा कम में आते हैं, कम में आते हैं, कम में आते हैं। और अगर आप डर करके दे भी देते हैं, मान लीजिए पाँच हज़ार रुपये आपसे मांगा, आपने वो पाँच हज़ार रुपये उन्हें दे भी दिए, जो साइबर हैकर्स हैं, जो लुटेरे हैं, जो सेक्सटॉर्शन करने वाले लोग हैं, तो भी वो बाज नहीं आते, वो अब उससे ज़्यादा मांगेंगे और बोलेंगे बस ये लास्ट है, इसके बाद हम आपके फोटोग्राफ या वीडियोस डिलीट कर देंगे। उसके बाद आप फिर उन्हें पैसा देंगे, वो फिर मांगेंगे, वो मांगते ही जाएंगे क्योंकि उनका काम ही है। अगर आप नहीं देंगे तो, तो भी कुछ नहीं, वो कुछ नहीं कर सकते। उन्हें मालूम है अपराधी वो हैं, विक्टिम आप हैं। आपने कोई गलती नहीं की, गलती उन्होंने की है। गलती हाँ, ये आप ज़रूर कह सकते हैं कि आपको उस Website पे नहीं जाना चाहिए था, आपको इन जैसे लोगों के चंगुल से बचना चाहिए था, लेकिन उसके बावजूद अगर आप फंस गए हैं, आप उन्हें ब्लॉक करें। ब्लॉक करने के बाद में ट्रू कॉलर में जो भी नंबर, क्योंकि वो बदल बदल के कई सारे नंबर से आपको कॉल करेंगे, तो उनके सारे नंबर्स को आपको ब्लॉक करना है और जो भी सजेस्टेड सही नाम आपको उनके लिए लगे, आप वो नाम ज़रूर डाल दें, जिससे कोई दूसरा उनके चंगुल में ना फंस सके। इससे भी ज़रूरी बात यह है कि आपका जो नज़दीकी पुलिस स्टेशन है या साइबर क्राइम डिपार्टमेंट है, आप उन्हें शिकायत कर सकते हैं। रिटर्न में शिकायत आप दें विथ एविडेंस, और उसके साथ ही साथ आप ये भी करें कि जिस भी अकाउंट के लिए उन्होंने डिटेल्स मांगी है या जो नंबर दे रहे हैं पेटीएम, गूगल पे या फ़ोन पे का, वो नंबर भी आप ज़रूर सेव करें, शेयर करें डिपार्टमेंट्स को, अथॉरिटीज़ को, जिससे वो उस नंबर को ब्लॉक करा सकें और उस पर्टिकुलर नंबर पे हो रहे ट्रांजैक्शन को या बैंक अकाउंट ट्रांजैक्शंस को ब्लॉक कर सकें। तो ये सारी चीज़ें आपको करना है, डरना नहीं है, परेशान नहीं होना है, घबराना नहीं है, लेकिन जानकारी ज़रूर आपको होनी चाहिए जिससे आप इस प्रकार की किसी गतिविधि में ना ही लिप्त हों और ना ही फंस जाएं, जिससे आपको नुकसान का सामना करना पड़े। तो ये है जो पॉर्न से रिलेटेड स्कैम है, जिसे हम लोग सेक्सटॉर्शन भी कहते हैं। इसके पहले भी कुछ वीडियोस मैंने आपको बताए जहां पर लोगों के पास ईमेल आते हैं और वो आपके वेबकैम को हैक कर लेते हैं। फिर आप जो भी कर, कह, कर रहे हैं, आपके मोबाइल फ़ोन का चाहे कैमरा हो या आपके लैपटॉप का कैमरा हो, उसकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग उनके पास पहुंचती है। आपके अगर कुछ फ़ोटोज़, प्राइवेट वीडियोस अगर उन तक पहुंच गए हैं, उसी को लेकर के आपको ब्लैकमेल करते हैं। कुछ ईमेल्स आपको मिल गए या आपकी कुछ ऐसी चैटिंग्स हैं जो इनडिसेंट है या सेक्सुअल कंटेंट से रिलेटेड है, तो उन्हीं सारी चैटिंग्स को लेकर के आपको ब्लैकमेल करते हैं। तो इस प्रकार के जो अपराध हैं साइबर क्राइम से संबंधित वो लगातार बढ़ते जा रहे हैं और यही है सेक्सटॉर्शन। आपको ये जानकारी कैसी लगी मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा। किसी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए अगर आप बात करना चाहें बिल्कुल कर सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर दिया है, साथ ही इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है जहां से आप Appointment बुक करके भी मुझे बात कर सकते हैं। आप सभी जो महत्वपूर्ण कीमती आपका समय मुझे देते हैं इसके लिए आप सभी का बहुत धन्यवाद।